नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shashank और स्वागत है आप सभी का कॉर्पोरेट गाय यूट्यूब चैनल में। इससे पहले कि मैं आज की वीडियो स्टार्ट करूं, मैं आपको एक बहुत बैड न्यूज़ देने वाला हूं कि ये जो आपको सामने इंडस्ट्री दिख रही है, ये जो ऑफिस आपको दिख रहा है, ये वाला ऑफिस, यहाँ पे एक theft केस आया है, राइट। और आप देख सकते हैं कि जो बंदा है पूरा बैग भर के सारा सामान यहाँ का जो इंपॉर्टेंट असेट्स हैं उनको लेके चला गया, राइट। तो ये जो इंडस्ट्री और जो ऑर्गेनाइजेशन के लोग थे ये बड़े परेशान हैं कि यार हमारे यहाँ पे बड़ी चोरियाँ हो रही हैं, डेली theft केस आ रहे हैं, कभी कोई बड़ा इशू आ रहा है, कभी कोई छोटा इशू आ रहा है। तो उन्होंने मुझसे बात की कि यार बताओ आप सिक्योरिटी से हो तो थोड़ा बताइए हमें कि क्या रीज़न है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, हमारी ऑफिस में इतने theft इश्यूज़ क्यों आ रहे हैं, राइट। और अगर आपको भी जानना है और अगर आपके ऑफिसेज में भी theft इश्यूज होते हैं, छोटे-छोटे केसेस आ रहे हैं, तो बने रहें मेरे साथ इस पूरी वीडियो में, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं क्राइम प्रिवेंशन ट्रायंगल के बारे में कि वो कौन सी ऐसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो crime को बढ़ावा देते हैं हमारी, अ, एक क्लोज्ड एंटिटी में, राइट। मे बी क्लोज्ड हो चाहे ओपन हो, लेकिन हम बात करेंगे क्लोज्ड की क्योंकि हम private security से हैं, राइट। तो लेट्स अंडरस्टैंड कि वो कौन से ऐसे, अ, इंपॉर्टेंट रीजंस हैं जिनको हम बोलते हैं crime triangle. Let's understand, right. So किसी भी इंडस्ट्री या किसी भी एक एरिया में crime के होने के तीन, अ, बड़े इंपॉर्टेंट जो फैक्टर्स हैं जिनके बेसिस पे कोई भी crime जो होता है वो एरिया में किया जाता है, राइट। तो उसको हम बोलते हैं crime triangle. So let's understand उस क्राइम ट्रायंगल में क्या क्या है। तो ये क्राइम ट्रायंगल क्या बोलता है, लेट्स अंडरस्टैंड। तो ये मैं आपको एक ट्रायंगल बना के दिखा देता हूँ यहाँ पे, राइट। और इसके अंदर हम लिख देते हैं crime, राइट। तो अब इस crime के अंदर तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। सबसे पहला फैक्टर आता है एक इंसान की डिज़ायर्स। अब डिज़ायर्स क्या है? हर कोई पैसा कमाना चाहता है, राइट। चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, हर किसी की कुछ डिज़ायर्स होती हैं, राइट। हर कोई चाहता है कि उसका जो फैमिली है या उसके जो, अ, जो खुद की डिज़ायर्स हैं वो फुलफिल हो। तो फुलफिल कैसे होंगी? जॉब करेगा, अगर जॉब से भी नहीं होंगी तो वो साइड बिजनेस करेगा, उससे भी नहीं होगी तो वो क्या करेगा, छोटे-छोटे ऐसे, अ, चीज़ों को ढूंढना शुरू करेगा जहाँ से वो कुछ ना कुछ ग्रैब कर सके, राइट। तो वही है डिज़ायर्स, राइट। एक चोर को क्या चाहिए? पैसा चाहिए, उसके पास जॉब नहीं है तो उसके अंदर एक डिज़ायर है कि मेरे पास पैसा हो ताकि मैं अपनी जो ख्वाहिशें हैं उनको पूरा कर सकूँ, राइट। तो ये ही वो डिज़ायर्स हैं जो crime को बढ़ावा देती हैं, राइट। अब मान लीजिए कि हम सबकी डिज़ायर्स हैं, मैं भी चाहता हूं कि मैं बहुत सारा पैसा कमाऊं, लेकिन मैं सारी डिज़ायर्स को फुलफिल नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि कुछ लीगल हैं, कुछ इलीगल हैं। लीगल डिज़ायर्स मैं फुलफिल कर सकता हूं अप टू माय एक्सटेंट, लेकिन इलीगल को नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे लॉ है, पुलिस है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं जो मुझे प्रिवेंट करेंगी उन इलीगल डिज़ायर्स को पूरा, उन डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए थ्रू इलीगल मीन्स, राइट। तो डिज़ायर्स जो हैं ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, किसी दूसरे की डिज़ायर्स, राइट, हमारी भी नहीं है।
They are all subconscious, right. तो डिज़ायर्स क्या है, एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो crime को बढ़ावा देती हैं। और हर एम्प्लॉय के अंदर डिज़ायर्स होती हैं, वो सप्रेस हो जाती हैं क्योंकि सिक्योरिटी के जो पॉलिसीज़ हैं वो उनको सामने नहीं आने देती, राइट। तो इसीलिए पहला जो फैक्टर है वो है डिज़ायर। दूसरा, जब आपके अंदर डिज़ायर्स हैं वो काफ़ी टाइम से सप्रेस हैं, मान लो एक आदमी है, राइट, उसको आप डेली तंग कर रहे हो, डेली तंग कर रहे हो, वो अपना गुस्सा कंट्रोल करके रख रहा है, लेकिन एक दिन वो पूरे गुस्से के साथ फटेगा, राइट। तो वही है अपॉर्चुनिटी। तो दूसरा फैक्टर यहाँ पे आता है अपॉर्चुनिटी, कि पहला हमने डिज़ायर्स बात कर ली, दूसरा है अपॉर्चुनिटी, राइट। अपॉर्चुनिटीज़ कि आप कितनी अपॉर्चुनिटी दे रहे हो किसी आदमी को अपनी डिज़ायर्स को फुलफिल करने के लिए थ्रू लीगल और illegal means. So that is the second factor of crime. Opportunities क्या है? What is opportunities? Opportunities है कि आपके जो सिक्योरिटी सेटअप है वो सही नहीं है, आप चेक्स एंड बैलेंसेस की तरफ ध्यान नहीं देते हैं, आपने सिक्योरिटी अवेयरनेस नहीं दिया है लोगों को, राइट, आपने security training नहीं की है अच्छे से, आपकी जो पॉलिसीज़ हैं वो जगह जगह पे चिपकाई नहीं है, आपके सीसीटीवी कैमरास को कोई मॉनिटर नहीं कर रहा है। तो यही वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जो डिज़ायर्स को मौका देती हैं सामने आने का। अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ कि एक एम्प्लॉय है, राइट, उसकी डिज़ायर है कि भाई उसकी सैलरी कम है, लेकिन फिर भी वो छोटे-छोटे चीज़ों को चुरा कर बेचना चाहता है। तो ये उसकी एक डिज़ायर है, राइट। ये एक एम्प्लॉय है, मान लेते हैं इसकी सैलरी कम है, इसकी रेटिंग बेचारे की कम आई है, अब ये चाहता है कि मैं कंपनी का नुकसान करूँ क्योंकि कंपनी ने मेरी रेटिंग ख़राब कर दी। तो ये उसकी एक डिज़ायर है, नुकसान करना कंपनी का, राइट। अब वो क्या करेगा, अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढेगा कि मुझे कब मौका मिले और मैं कब कंपनी का नुकसान दूं। तो जैसे ही आप अपॉर्चुनिटी देंगे उसको, वो आपको नुकसान पहुंचा देगा। तो ये है सेकंड फैक्टर। और थर्ड क्या है? थर्ड फैक्टर है एबिलिटी। एबिलिटी, उस इंसान में कितनी एबिलिटी है आपको नुकसान पहुंचाने की। मान लेते हैं कि ये आईटी का बंदा है, राइट, इसके पास आईटी के पूरे पासवर्ड्स हैं, राइट, इसके पास पूरा एक्सेस है, तो ये अभी पूरा फ्रस्ट्रेट है, राइट, ये डिसग्रंटल्ड हो चुका है। अब ये ढूंढ रहा है अपॉर्चुनिटी कि कब मुझे मौका मिले और कब मैं कंपनी को नुकसान पहुंचाऊं। तो ये उसकी एबिलिटी भी है क्योंकि वो आईटी का है, उसके पास सारे सीक्रेट पासवर्ड्स हैं, सीक्रेट एक्सेस हैं और सीक्रेट डेटा सेंटर के एक्सेस कंट्रोल सारे हैं, राइट। तो ये जब चाहे उसको अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठा के अपनी एबिलिटी से crime कर सकता है, राइट। तो ये है एबिलिटी। अगर हम एक चोर की बात करें तो वो बाउंड्री वॉल कूदना चाहता है क्योंकि उसको अंदर आके असेट चोरी करने हैं, लेकिन उसको अपॉर्चुनिटी चाहिए कि कब गार्ड की आंख लगे और कब मैं दीवार कूद के अंदर आऊं। अब अंदर कूद के कैसे आएगा? क्या उसके पास सीढ़ी है, क्या उसके पास रस्सी है, या वो छेद करके आएगा, या वो नीचे से आएगा, राइट। और अंदर आके वो क्या क्या करेगा, ये सब क्या है उसकी एबिलिटीज़। तो कहने का मतलब है ओवरऑल कि एक किसी भी crime को होने में जो इम्पोर्टेंट तीन फैक्टर्स हैं वो हैं हमारे, आपको मैंने बता दिया, पहला है आपका डिज़ायर्स, राइट, डिज़ायर्स, और दूसरा क्या है आपका अपॉर्चुनिटीज़, और तीसरा है आपका, तीसरा है आपका एबिलिटीज़। तो ये तीन फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी crime को होने में। पहला है आपका डिज़ायर, दूसरा है आपका अपॉर्चुनिटीज़, तीसरा है आपका एबिलिटी। अब प्रॉब्लम ये है कि डिज़ायर्स और एबिलिटीज़ ये सिक्योरिटी के कंट्रोल में नहीं है, राइट। आप किसी की डिज़ायर्स को कम नहीं कर सकते, आप किसी की डिज़ायर्स को बढ़ा नहीं सकते, आप किसी की डिज़ायर्स को जज नहीं कर सकते, राइट। और आप किसी के एबिलिटीज़ को भी नहीं जज कर सकते अनटिल और अनलेस वो आपको वो परफॉर्म करके दिखाए, राइट। तो ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये आउट ऑफ द स्कोप है सिक्योरिटी के, राइट। तो ये सिक्योरिटी के कंट्रोल में नहीं है, राइट। सिक्योरिटी इसको मॉनिटर नहीं कर सकती। लेकिन एक चीज़ है जिसको सिक्योरिटी मॉनिटर कर सकती है और वो है अपॉर्चुनिटीज़। सिक्योरिटी चाहे तो अपॉर्चुनिटीज़ को रिड्यूस कर सकती है, राइट। सिक्योरिटी चाहे तो अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ा सकती है, मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ दे सकती है crime को होने की। तो ये जो मेन एक पॉइंट है सिक्योरिटी का वो है कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ने नहीं देना है। आप अपने ऑफिस में इंटरनल theft कम करना चाहते हैं, आपके डेस्क पे छोटी-छोटी चीज़ें चोरी हो जाती हैं, तो आप क्या कर सकते हो, इन अपॉर्चुनिटीज़ को कम कर सकते हो। आप एक पॉलिसी बना सकते हो, क्लीन डेस्क पॉलिसी, कि कोई भी एम्प्लॉय अपना सामान टेबल पे नहीं रखेगा, राइट, टेबल पे नहीं रखेगा, और अगर रखेगा तो जैसे ही वो अपना टेबल लीव करेगा वो अपना सामान साथ में लेके जाएगा या अपने लॉकर रूम में रखेगा। तो इस पॉलिसी को आपको एनफोर्स कराना पड़ेगा, इसको आपको मॉनिटर करना पड़ेगा, आपको ट्रेन करना पड़ेगा, आपको अवेयरनेस देनी पड़ेगी, राइट। तो तभी जाके आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को कम कर सकते हो जिनका फ़ायदा उठा सकते हैं कोई भी एम्प्लॉय, कस्टमर, वेंडर, कोई भी, राइट। तो ये जो तीन चीज़ें थी, डिज़ायर, एबिलिटी एंड अपॉर्चुनिटीज़, जो एक crime को बढ़ावा देती हैं हमारे किसी भी एरिया में, चाहे वो ओपन एरिया है, चाहे वो क्लोज है, चाहे कोई भी है, राइट। तो आपने ध्यान देना है कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होने देनी है, बढ़ने देनी है अपने एरिया में, राइट। डिज़ायर्स, एबिलिटीज़ को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आप कंट्रोल कर सकते हैं तो सिर्फ अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को, राइट। सो आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा crime को कम करने के तरीके, अपॉर्चुनिटीज़ को कम करिए, राइट, अपॉर्चुनिटीज़ को कम करिए। अब अपॉर्चुनिटीज़ को कम कैसे करना है वो हम समझेंगे अगली वाली वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे situational crime prevention strategies, right. So तब तक के लिए धन्यवाद and please subscribe this channel for more videos on security, Excel, interviews and all these things. Thank you very much guys for watching this video.